तो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्लास टेंथ के चैप्टर नंबर टू Polynomials की एक्सरसाइज 2.2 के क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड और फोर्थ वाला पार्ट। तो थर्ड पार्ट में हमें क्या करा है, six x square minus three minus seven x दे दिया। इसके हमें जीरोस बताने हैं और फिर उसके बाद हमें वेरिफिकेशन करना है। तो जीरोस बताने के लिए हम क्या करते हैं, इसके अंदर या तो हम लगाते हैं इसमें कोई चीज़ अगर कॉमन आ रही हो तो वो वाला मेथड, या फिर आइडेंटिटी लगाते हैं, या फिर क्या करते हैं इसमें से मिडिल टर्म स्प्लिट करते हैं। तो ना तो इसके अंदर मुझे आइडेंटिटी लगती हुई दिख रही, ना कुछ कॉमन आ रहा तीनों में से, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या काम करेंगे, इसमें करेंगे मिडिल टर्म स्प्लिट। लेकिन उससे पहले आपको एक चीज़ ध्यान देनी है, जब मैंने आपको यहाँ पर जनरल इक्वेशन बताई थी तो जनरल इक्वेशन क्या होती है, वो होती है a x square plus b x plus c. Means पहले एक्स स्क्वायर वाला आना चाहिए, फिर एक्स वाला आना चाहिए, फिर कांस्टेंट आना चाहिए, तब हम कहते हैं कि वो जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है वो स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखा हुआ है। लेकिन यहाँ पर इसने क्या किया है, घुमाने के लिए एक्स वाला बाद में लिख दिया है और कांस्टेंट को पहले लिख दिया है। तो आपको क्वेश्चन पर ध्यान देना, कभी सीधा सीधा ऐसे करने लग जाओ सिक्स सेवन या फोर्टी टू और फिर थ्री की मिडिल टर्म स्प्लिट कर दोगे तो गलत हो जाएगा। तो ध्यान से पहले हम इसको क्या करेंगे, इसको हम रीअरेंज करके लिखेंगे, पहले एक्स स्क्वायर वाला, फिर एक्स वाला और फिर उसके बाद कांस्टेंट। ये चीज याद रखनी है हर एक क्वेश्चन के अंदर, सबसे पहले उसकी स्टैंडर्ड फॉर्म लिखी हुई होनी चाहिए। उसके बाद क्या करना है, अब यहाँ पर मिडिल टर्म स्प्लिट करने के लिए इस सिक्स की और इस थ्री की क्या करते हैं मल्टीप्लीकेशन। तो सिक्स थ्री जा कितना हो जाएगा, सिक्स थ्री जा हो जाएगा एटीन। मिडिल टर्म किसकी करनी है हमें, सेवन की। तो हमें ये पता है कि यहाँ पर जो साइन दे रखा होता है माइनस, माइनस करके हमें क्या लाना है, माइनस करके लाना है सेवन, और किसके फैक्टर करने हैं एटीन के। तो एटीन सबसे पहले वन के टेबल में आता होगा एटीन बार। अब अगर आप एटीन में से वन माइनस कर भी देते हो तो सेवनटीन आएगा, तो ये फैक्टर तो फेल है। तो एटीन के और फैक्टर ढूंढो, एटीन टू के टेबल में आता है कितनी बार, नाइन बार। अगर मैं नाइन में से टू माइनस कर दूं तो कितना आ जाएगा सेवन, और मुझे सेवन ही चाहिए। तो हमारा कौन सा वाला फैक्टर बैठेगा, नाइन माइनस टू। तो यहाँ पर आप वही चीज लिखोगे अब सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस इस सेवन की जगह पर ब्रैकेट, और उस ब्रैकेट के अंदर क्या लिख देंगे नाइन माइनस टू, ये वाला एक्स आ गया ब्रैकेट के बाहर, फिर माइनस थ्री और इक्वल टू में जीरो। अब ये माइनस अंदर जाएगा तो दोनों के साइन चेंज करेगा, एक्स ये दोनों का है ही। तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे अब six x square minus nine x, और इस माइनस के साथ ये माइनस मिलेगा तो प्लस का टू एक्स और minus three equal to zero. अब ये सिक्स और नाइन दोनों सेम टेबल में आते हैं तो दोनों में से हम थ्री कॉमन ले सकते हैं और दोनों के पास एक्स भी है, तो आप कॉमन ले लोगे थ्री और एक्स। तो थ्री के टेबल में सिक्स कितने बार आता है, टू बार। जब एक्स स्क्वायर में से एक्स आपने ले लिया तो एक एक्स बचा। थ्री के टेबल में नाइन कितने बार आता है, थ्री बार। ये एक्स जो था ये कॉमन ही आ चुका है। इन दोनों में से कोई चीज़ कॉमन नहीं है, जहां कुछ कॉमन नहीं होगा वहां पर क्या कॉमन हो जाएगा, वन। तो वन के टेबल में टू कितनी बार, टू बार। वन के टेबल में थ्री कितनी बार, थ्री बार ही आएगा। वन कॉमन लेने से कोई फर्क नहीं पड़ता, उस नंबर पर वही हो जाता है।
अब ये वाले दोनों डिजिट्स कैसी आनी चाहिए थी या ये वाले दोनों ब्रैकेट सेम आने चाहिए थे, जब भी मिडिल टर्म स्प्लिट करो सेम आ रहे हैं, तो इसका मतलब इसको हम लिख सकते हैं एक बार two x minus three common आ गया ये, और टू एक्स माइनस थ्री जब कॉमन आ गया तो क्या बचा, यहाँ से बचा थ्री एक्स, और ये जब कॉमन आ चुका है तो यहाँ से क्या बचा वन। जो कॉमन आया था उसे एक बार लिखते हैं और ये जो चीज बची है इसे दूसरे ब्रैकेट में फेल देते हैं। अब क्या करना है, एक बार इसको जीरो के इक्वल रखेंगे, एक बार इसको जीरो के इक्वल रखेंगे। तो जब हम टू एक्स माइनस थ्री के इक्वल में रखते हैं जीरो, तो ये माइनस का थ्री इधर जाकर कैसा हो जाएगा, प्लस का थ्री, और फिर ये टू इधर चला जाएगा तो इधर किधर जाएगा, ये ये जाएगा अपॉन में। तो एक्स की एक वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, थ्री अपॉन टू। इसको जीरो कहते हैं। ये इस पूरी की पूरी इक्वेशन का जीरो है। मीन्स अगर आप जहां जहां पर एक्स है वहां पर थ्री अपॉन टू रख दोगे ना तो ये पूरी इक्वेशन क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। उसके बाद दूसरी क्या है, दूसरी हमारे पास थ्री एक्स प्लस वन, उसको भी जीरो के इक्वल इसको। अब ये प्लस का वन इधर ले जाएंगे तो कैसा हो जाएगा, माइनस का वन, और ये थ्री मल्टीप्लीकेशन का इधर आ जाएगा किसमें, डिवीजन में। तो x की दूसरी वैल्यू क्या आ गई, वन अपॉन थ्री। अब इसमें से एक को आप मान लोगे अल्फा और एक को क्या मान लोगे बीटा। हमने मान लिया कि अल्फा कितना है हमारा थ्री अपॉन टू और बीटा कितना है माइनस वन अपॉन थ्री। ठीक है, अब आगे देखो इसका रिलेशनशिप वेरिफिकेशन कैसे करेंगे। तो अब हम करेंगे इस वाले इक्वेशन को कंपेयर। इसको कंपेयर मत करने लग जाना, कभी इसको लिख दो बी और इसको लिख दो सी, फिर तो गड़बड़ हो जाएगी। हम करेंगे इस वाली को जो स्टैंडर्ड इक्वेशन है। तो हम कर रहे हैं by comparing six x square minus seven x minus three equal to zero, और इसको किससे कंपेयर करेंगे हम, a x square plus b x plus c equal to zero से। तो यहां से आप निकाल सकते हो ए बी और सी की वैल्यू। तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अब तक आप समझ गए होंगे, ए की वैल्यू सिक्स, एक्स स्क्वायर के आगे वाला ए होता है। बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जो हमारे एक्स के आगे होता है वो बी होता है, तो एक्स के आगे बी क्या है यहाँ पर माइनस सेवन, और सी हो गया कांस्टेंट जिसके पास कोई वेरिएबल ना हो, वो हो गया माइनस का थ्री। अब पहला जो वेरिफिकेशन होता है उसके अंदर हम निकालते हैं सम ऑफ द जीरोज। तो सम ऑफ द जीरोज निकालने के लिए हम क्या करेंगे, minus b upon a. Sum of the zeros मतलब जो जीरोज यहाँ पर हमने निकाले हैं ये वाले दोनों, alpha plus beta equal to minus b upon a. Alpha की जगह पर कितना रख देंगे, थ्री अपॉन टू, और प्लस बीटा की जगह पर कितना रख देंगे, माइनस वन अपॉन थ्री। फिर माइनस बी की जगह पर क्या रखेंगे, माइनस सेवन, और ए की जगह पर क्या रखेंगे, सिक्स। इधर एलसीएम ले लो, टू और थ्री का एलसीएम कितना आ जाएगा, सिक्स। उसके बाद नीचे वाले से मीन्स डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर चेक करते हैं, टू के टेबल में सिक्स कितने बार आता है, थ्री बार, तो और वो जो थ्री आया उसके ऊपर वाले में मल्टीप्लाई, तो थ्री थ्री जा नाइन, फिर ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। यहाँ थ्री के टेबल में सिक्स कितनी बार आएगा, टू बार, और टू की मल्टीप्लाई ऊपर वाले में टू वन जा टू।
यहाँ पर माइनस माइनस प्लस हो गया और ये आ गया सेवन अपॉन सिक्स। नाइन में से टू गया तो भी कितना आएगा? सेवन अपॉन सिक्स। तो यहाँ पर हमारा क्या हो गया? एल एच एस और आर एच एस दोनों इक्वल आ गए। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो L H S equal to R H S. अब दूसरा देखते हैं, दूसरा होता है हमारा प्रोडक्ट ऑफ द जीरोज। और प्रोडक्ट ऑफ द जीरोज किसके इक्वल होता है? वो होता है सी अपॉन ए के equal. Product of the zeros मतलब अल्फा इंटू बीटा हमें करना है, सी अपॉन ए के इक्वल ये होता है। अल्फा की जगह पर क्या रख देंगे? थ्री अपॉन टू। बीटा की जगह पर क्या रख देंगे? Minus one upon three equal to C. C की वैल्यू कितनी है? माइनस थ्री। और ए की वैल्यू कितनी है? ए की वैल्यू है सिक्स। तो यहाँ पर इस थ्री से थ्री कैंसिल हो सकता है, न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर को हम कैंसिल कर सकते हैं जब भी बीच में मल्टीप्लीकेशन हो। थ्री वन जा थ्री और थ्री टू जा सिक्स। तो यहाँ से क्या बचा? माइनस वन ऊपर बचा, न्यूमरेटर में, डिनोमिनेटर में टू बचा, तो माइनस वन अपॉन टू। और इधर से भी क्या बचा? माइनस वन अपॉन टू। तो यहाँ पर भी एल एच एस और आर एच एस कैसे आ गए? इक्वल मीन्स दोनों तरफ ये वेरीफाई हो गया, सम ऑफ द जीरोस भी और प्रोडक्ट ऑफ द जीरोस भी। तो लास्ट में आप लिख दोगे हैंस वेरीफाइड। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का थर्ड पार्ट। अब हम देखते हैं इसका फोर्थ पार्ट। तो फोर्थ पार्ट हमें दिया है four u square plus eight u. तो इसमें तो मिडिल टर्म स्प्लिट हो नहीं सकती, उसके लिए तो हमें तीन टर्म चाहिए। तो मैंने आपको, मैं जब से इंट्रोडक्शन आपको बताया, मैं हमेशा आपको एक चीज बताता हुआ आ रहा हूं कि पहली चीज जो आपको याद रखनी है किसी भी क्वेश्चन में वो है कॉमन लेना। उसके बाद सोचना है आपको आइडेंटिटी के बारे में और उसके बाद सोचना है मिडिल टर्म स्प्लिट। तो देखो यहाँ पर कॉमन आ जाएगा, दोनों में ही यू आ रहा है और दोनों के पास ही ये जो फोर और एट है, इन दोनों में से फोर कॉमन ले सकते हैं हम, क्योंकि फोर के टेबल में दोनों ही आते हैं। तो आप क्या काम करोगे, इसको लिखोगे फोर यू कॉमन लेने के बाद, चलो पहले लिख लेते हैं four u square plus eight u. और अब हम क्या करते हैं, इन दोनों में से ले लेते हैं फोर यू कॉमन. तो जब आपने फोर कॉमन ले लिया, यू स्क्वायर में से यू कॉमन ले लिया तो क्या बचा, यू बचा। फोर के टेबल में एट कितने बार आता है, टू बार, और ये यू बाहर आ चुका है और इक्वल टू में क्या आ गया, जीरो। तो जैसे अभी हमने पीछे वाले जो क्वेश्चंस किए हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड जितने भी किए हैं, उसमें हमारे पास दो टर्म आती थी मल्टीप्लीकेशन में, जैसे x minus four x plus two, ये दोनों मल्टीप्लीकेशन में थी। इसकी एक बार हमने जीरो के इक्वल रखा था, एक बार इसको जीरो के इक्वल रखा था। तो बस यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, एक बार फोर यू के जीरो के इक्वल रखेंगे, एक बार यू प्लस टू के, क्योंकि यहाँ पर हमारा इससे आगे सॉल्व ये होना नहीं है। तो हमारी दो टर्म तो आ गई, एक टर्म ये है, एक टर्म ये है। तो एक बार इसको जीरो के इक्वल रखते हैं, एक बार इसको जीरो के इक्वल, अल्फा बीटा निकालते हैं। तो यहाँ से आप पहले रखोगे four u equal to zero, तो you equal to कितना हो जाएगा, जीरो अपॉन फोर, और जीरो के अपॉन में कुछ भी नंबर हो वो हमेशा क्या रहता है, वो हमेशा जीरो ही होता है।
उसके बाद दूसरा रखते हैं हम u plus two equal to zero तो ये प्लस का टू इधर आकर कैसा हो जाएगा? माइनस का टू। तो एक u की वैल्यू ये आ गई और एक u की वैल्यू ये आ गई। इसमें से एक को मान लेते हैं हम अल्फ़ा और एक को मान लेते हैं बीटा। तो अल्फ़ा हो गया हमारे लिए ज़ीरो और बीटा कितना हो गया? माइनस का टू। अब रिलेशनशिप वेरिफिकेशन करते हैं। तो अब हम इसको करेंगे कंपेयर। तो by comparing four u square plus eight u with किससे कंपेयर करेंगे हम? A x square plus b x plus c equal to zero से। अब यहाँ से आपके पास ए बी सी की वैल्यू आने वाली है। तो ये वाली जो हमारी जनरल इक्वेशन होती है, ये एक्स में लिख देते हैं हम। बस ये हमें जो क्वेश्चन दे रखा है, ये वेरिएबल you में दे रखा है। फ़र्क इतना बस। तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर के आगे है, यहाँ पर यू स्क्वायर के आगे फोर तो ए की वैल्यू क्या हो गई? फोर फिर बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? जैसे यहाँ पर एक्स के आगे बी है, यहाँ पर यू के आगे क्या है? एट तो बी की वैल्यू हो गई एट अब सी क्या लिखें? इसके आगे तो कुछ है ही नहीं। तो जिसके प्लस जिसके आगे कुछ नहीं हो, वहाँ पर प्लस में हम ज़ीरो तो लिख ही सकते हैं। ज़ीरो लिखने से कोई फ़र्क थोड़ा ना पड़ जाएगा इस इक्वेशन में। प्लस ज़ीरो करके क्या कर लेगा? वो कुछ नहीं कर सकता। तो इसीलिए हम क्या करते हैं सी की वैल्यू क्या मान लेते हैं? ज़ीरो। तो सी की वैल्यू आ गई हमारे पास ज़ीरो। अब आपको पहला वेरिफिकेशन करना है सम ऑफ़ द जीरोज वाला। तो पहला हम करते हैं sum of the zeros. Sum of the zeros क्या होता है? Minus b upon a. Means alpha plus beta equal to minus b upon a. Alpha की वैल्यू रखो कितनी है? ज़ीरो प्लस बीटा की वैल्यू कितनी है? माइनस टू। फिर माइनस ये वाला, फिर बी की जगह पर कितना रख देंगे? बी की जगह पर आ जाएगा एट। और अपॉन में क्या है? ए ए की वैल्यू कितनी है? फोर। तो यहाँ प्लस माइनस कितना हो जाएगा? माइनस तो ये हो जाएगा zero minus two equal to, यहाँ फोर के टेबल में एट कितने बार आएगा? टू बार। तो यहाँ पर भी आ गया माइनस टू। ज़ीरो में से टू गया तो माइनस टू ही बचेगा और इधर भी minus two. Means L H S और आर एच एस कैसे आ गए यहाँ पर? इक्वल आ गए। अब क्या करना है आपको? दूसरा निकालना है। दूसरा होता है प्रोडक्ट ऑफ़ द जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ़ द जीरोस किसके इक्वल होता है? सी अपॉन ए के इक्वल। तो प्रोडक्ट कर लो इनका, मींस अल्फ़ा और बीटा की मल्टीप्लीकेशन सी अपॉन ए के इक्वल। अल्फ़ा की जगह पर कितना रख देंगे? ज़ीरो। बीटा की जगह पर कितना रख देंगे? Minus two. सी की जगह पर क्या रखेंगे? सी की वैल्यू तो थी नहीं, तो वो हमने क्या मान ली थी? ज़ीरो। और ए की वैल्यू कितनी है? फोर। ज़ीरो की मल्टीप्लीकेशन किसी में भी करें, ज़ीरो होता है। ज़ीरो के डिवाइड में कुछ भी हो, क्या होता है? ज़ीरो। तो इसका मतलब एल एच एस और आर एच एस यहाँ भी कैसे आ गए? इक्वल आ गए। और इसी के साथ हम कर देंगे हैंस वेरीफाइड। ठीक है, ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट का फोर्थ पार्ट। और इसके दो पार्ट और बचे हैं, वो करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर इन दोनों क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो।